हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अड्डा 24/7 के शानदार आईएएस प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है रुद्र गौतम और आज के इस लेक्चर में हम लोग कंप्यूटर के बारे में बहुत शानदार तरीके से डिस्कस करने वाले हैं, हमेशा की तरह। तो चलिए शुरुआत करते हैं लेक्चर की। और प्लीज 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 जो मेरी एक आप लोगों से सभी से हम्बल रिक्वेस्ट होती है, मेरी हम्बल रिक्वेस्ट जो है वो यही है कि आप लोग दम लगा के वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें एक बार यार। और अभी तो 9 से 10 बजे क्लास है, उसके बाद 10 से 11 बजे वाली क्लास को भी हम लोग दम लगा के देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, मजा आएगा, आनंद और परमानंद हो जाएंगे। चलिए शुरू करें, है ना। जब तक कुछ और एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़ जाएं तब तक मैं आपको कुछ बहुत शानदार बातें बता देता हूं, और वो शानदार बातें क्या-क्या है उस पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे खास बात है कि मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि if you really want to get a promising career option, मैं हमेशा एक बात कहता हूं और वो ये है कि यदि आप अपनी लाइफ में एक प्रॉमिसिंग कैरियर को चुनाव करने वाले हैं तो वो है यूपीएससी सिविल सर्विसेज। और यूपीएससी सिविल सर्विसेज के साथ साथ आप स्टेट सिविल सर्विसेज की भी तैयारी कर सकते हैं। तो इतना बड़ा जो लक्ष्य है उसके लिए आपको सतत प्रयास करने की आवश्यकता होती है। epfo का एग्जाम है अपने आप में, इसलिए टफ होगा क्योंकि नंबर ऑफ, uh, एस्पिरेंट्स अच्छे खासे हैं, लेकिन आप अपने परफेक्शन को मत छोड़ना, बस ये नहीं छोड़ा और आप लगातार लगे रहे तो बहुत से एस्पिरेंट्स को आप लोग है ना कंसंट्रेशन से, एग्जाम हैंडलिंग से आप लोग आसानी से बहुत आगे जाएंगे। मेरा पूरा आपसे प्रॉमिस है। एक मिनट का समय दीजिए, गर्मी ज्यादा हो रही है स्टूडियो में, इसकी थोड़ी ठंडक की व्यवस्था कर ली जाए। सो, यहां पर, यहां पर आप लोग जो हैं, यदि आप एक प्रॉमिसिंग कैरियर को चुनाव करते हैं तो वो यूपीएससी सिविल सर्विसेज का है। और हमारे जो शानदार फैकल्टीज है, बहुत ही एक्सपीरियंस्ड एक्सपर्ट फैकल्टीज, वो आपको बहुत सारी बातें बहुत डिटेल में पढ़ाते हैं। और हाँ, नोट्स, मटेरियल, ई बुक्स सब कुछ आपको एक जगह मिलता है। मैं हमेशा एक बात कहता हूं, यदि तैयारी करो तो एक बार यूपीएससी सिविल सर्विसेज की करो, और उसमें जिस लेवल का इंटेलेक्चुअल, जिस लेवल पे आप लोग इंटेलेक्चुअली इंटीग्रेट होंगे अपनी लाइफ में, जिस, जिस जगह पर, जिस होराइजन पे आप अपने आप को देखेंगे ना, वो एक अलग ही नेक्स्ट लेवल होगा। और इसीलिए आप लोग जो है ना बहुत ही अफोर्डेबल लेकिन बहुत ही क्वालिटेटिव कोर्स, जिसमें नोट्स, मटेरियल, ई बुक्स सब कुछ मिलता है। आप लोग एक बात याद रखेंगे, यूपीएससी सिविल सर्विसेज का बैच जो है वो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आज यूपीएससी सीएसई, और वो भी महापैक, और वो केवल शायद आज के लिए ही है। महापैक 9200 में है। हमने जो 2 साल से जो क्लासेस पढ़ाई है आपको, आने वाले 2 साल में जो नए बैचेस आएंगे, चाहे 2024-25 की तैयारी कर रहे हो या फिर 25-26 की तैयारी कर रहे हो, कंप्लीट तैयारी आपको यूपीएससी सिविल सर्विसेज की महापैक से हो जाएगी। और ये जो महापैक है ये अपने आप में कंप्लीट बैच है, जिसमें आपको मेंटोरशिप मिलेगा और साथ ही साथ में फैकल्टीज के रेंज भी अच्छी और आईएएस अधिकारी आपको गाइड करते हैं। तो ये बैच आपको Y five eight three coupon code से लेना है, क्योंकि आपको मेंटोरशिप मेरा भी मिलेगा, क्योंकि मैं रेगुलरली एवरी संडे और नेक्स्ट संडे को मेंटोरशिप मिलता है, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होती है, तो आप इसकी मदद से एनरोल कर सकते हैं यूपीएससी सिविल सर्विसेज में, और ये दो साल की वैलिडिटी के साथ में। इसी प्रकार से आप यदि हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर बिहार की तैयारी कर रहे हैं, ये सभी जो MAHA PACK है इनके अट्ठाईस सौ रुपए में है। टीओ एटीओ का बैच वो इकतीस सौ रुपए में, आप उसको आज का आज एनरोल कर लीजिए क्योंकि नया बैच आज ही से शुरू हुआ है। हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, इनके सभी के नए बैचेस आज ही से स्टार्ट हुए और यूपीएससी सिविल सर्विसेज का बैच भी आज ही से स्टार्ट हुआ, that is first of May आज ही से स्टार्ट हुआ है गाइस। और epfo का जो बैच है वो आपको छब्बीस सौ रुपए में, वो भी दो साल की वैलिडिटी के साथ मिल रहा है। क्या यूज करेंगे? कूपन कोड याद रखना Y five eight three, that is it. ठीक है, चलो अब क्लास की शुरुआत कर देते हैं। I think मैंने आपको ये बहुत सारे पॉइंट्स बताए थे, मैंने आपके विशेष नहीं लिए। Good evening Shivani, Pramod, Mukesh, Shweta Verma, good evening Mukesh Vishwakarma ji और कुमार राहुल। एक बार दम लगा के शेयर कर दीजिए वीडियो का, प्रॉपर क्लास ही क्लास चलेगी। अब लगातार क्लास चलेगी, कोई दूसरी बात नहीं चलेगी। थोड़ी सी बात मैंने इसलिए कह दी कि कुछ और एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़ जाएं। Babita Saini ji good evening, Abhishek ji और सयाली, इंटेलेक्चुअल ज्ञान, Anushka Sharma, Himanshi, Afsana, Mukesh, thank you so much. जिसने भी वीडियो शेयर नहीं किया वो शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। इनपुट डिवाइसेस मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ा दी थी, सारी input devices I had covered, right? I had covered all the input devices and different type of printers, उनके बारे में उनका कंपैरिजन मैं ऑलरेडी कर चुका था। ये डायग्राम वगैरह सब कुछ हम लोग देख चुके हैं पिछले लेक्चर में, जो कि एक मैराथन क्लास थी, epfo की मैराथन क्लास थी, है ना। सर हिंदी साहित्य लिया हुआ हूँ, बहुत अच्छा हिंदी साहित्य, बिल्कुल आप, है ना। बारिश हो रही है, नेटवर्क का इश्यू आ रहा है कुछ जगह, हाँ बिल्कुल बारिश हो रही है आजकल, पता नहीं क्या ही हुआ है यार, ये ये सिस्टम समझ में नहीं आ रहा। इस बार जो है ना मेरे को लगता है कि मानसून में बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है, बहुत ज्यादा क्लाइमेटिकल चेंज देखने को मिल रहे हैं इन दिनों में। This is because of the climate change, है ना। हाँ देखते क्या होगा अभी जो अगस्त सितंबर, जुलाई अगस्त सितंबर क्या बरसात का रहेगा, देखते हैं उन सब चीजों को। ये प्रश्न हमने कर लिए थे, ये भी कर लिए थे और ये भी कर लिए थे। कंप्यूटर नेटवर्क पर बात कर रहे थे और चलो वैसे कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में कुछ बेसिक बात ही बताऊंगा क्योंकि मैंने कंप्यूटर नेटवर्क वाला बहुत अच्छे से टॉपिक पहले ही करवा दिया। कंप्यूटर, गुड इवनिंग पीयूष, काना की दीवानी, नीलिमा गुड इवनिंग, भावना, आ, हाँ। कंप्यूटर नेटवर्क क्या है? ये टेलीकम्युनिकेशन करता है नेटवर्कों के बीच में। नेटवर्क का मतलब ये है दो या दो से अधिक कंप्यूटर को जो कनेक्ट किया जाता है तो उसके लिए हमको अपने प्रोसेस अप्लाई करने पड़ते हैं। और वो प्रोसेस क्या है कि उन्हें अलग-अलग लेयर पे कनेक्ट करना होता है, उनको ईथरनेट वायर की मदद से कनेक्ट करना होता है। मैथ्स ऑप्शनल के लिए एक बार बात करेंगे, ठीक है, बिल्कुल सगनिक बात करेंगे।
अच्छा अफसाना, ओके, हम्म हम्म। तो द कनेक्शन बिटवीन नोड्स, मतलब कंप्यूटर और नेटवर्क इज कॉल्ड, देखो अंतिम जो बिंदु होता है ना, जैसे ये कंप्यूटर है, एक ये कंप्यूटर है, एक ये कंप्यूटर है, एक ये कंप्यूटर है, और ये आपस में कनेक्टेड है, और बीच में मान लो सर्वर है, तो ये आपस में कनेक्टेड है, ये एक प्रकार का नेटवर्क हो गया। और पहली बार जो नेटवर्क की बात की थी वो विंट सर्फ और बॉब काहन ने की थी, ये बात याद रखना, और इसीलिए इन्हें फादर ऑफ इंटरनेट कहा जाता है, फादर ऑफ इंटरनेट इन्हें कहा जाता है। गुड इवनिंग जी सर। हम्म, अब अगली बात आ रही है कि जो पाँच कंपोनेंट होते हैं वो पाँच कंपोनेंट कौन-कौन से हैं। सबसे पहला है सेंडर, एक डिवाइस जो सेंडर है, मतलब जैसे मेरा कंप्यूटर, मैंने कुछ डेटा सेंड किया, वो सेंडर हो गई। फिर सेंडर इक्विपमेंट, अब क्या होता है, जैसे हमारा जो, अ, मॉडेम होता है, मॉडेम है ना, मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर, तो मॉडेम क्या करता है, हमारे जो सिग्नल है उनको एनकोड करके आगे भेज देता है। फिर communication channel, cables and wireless, तो ये कम्युनिकेशन चैनल की मदद से फिर वो डेटा जाता है। फिर अदर एंड पर, अदर एंड पर एक डिकोडर होता है, क्योंकि एनकोडेड जो डेटा है उसको डिकोड करना, एंड फाइनली डिवाइस जो रिसीव करेगी। तो ये बेसिकली पाँच अलग-अलग कंपोनेंट होते हैं कंप्यूटर नेटवर्क के बीच का पूरा का पूरा node, router, bridges, hub, gateways, है ना, स्विचेस, ये सब मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। फिर बात आती है कि कंप्यूटर के नेटवर्क्स क्या-क्या होते हैं। एक होता है लोकल एरिया नेटवर्क, जिसे हम कहते हैं लैन। लोकल एरिया नेटवर्क क्या होता है, वो होता है लैन। तो LAN is a computer network covering a small geographical area. For example, यदि मान लीजिए कोई एक छोटी कंपनी है और उसमें 20, 30, 50 कंप्यूटर को आपस में कनेक्ट किया गया है, तो वो लैन कहलाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क। तो ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं होता है, स्पीड भी कम से काम चल जाता है, ठीक है, स्कूल, बिल्डिंग और छोटे कोई ऑफिस के लिए। फिर बात आ रही है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क की, जो कि मैन है, है ना, मैन। जैसे न्यूयॉर्क सिटी है, मुंबई सिटी है। अब देखिए एक छोटा कस्बा है और एक मुंबई सिटी है। आपको पता है मुंबई सिटी की जो डिमांड है 1000 जीबीपीएस तक की भी डिमांड हो सकती है, 100 जीबीपीएस तक की भी डिमांड हो सकती है। तो उसके लिए क्या होता है, हम लोग और भी ज्यादा लार्ज स्केल के जो हैं, अ, जो फास्ट डिवाइसेस है, स्पीड वाली जो डिवाइसेस है, उनका प्रयोग करते हैं। और एक और बात याद रखना, आपने जो है वाई मैक्स के बारे में सुना होगा, सुना है आपने वाई मैक्स? कोई मुझे फुल फॉर्म बताएगा वाई मैक्स की?
वाईमैक्स जो है ये माइक्रोवेव्स पर काम करता है। यूपीएससी में भी पूछा गया ये प्रश्न। वाईमैक्स माइक्रोवेव पर काम करता है, लेकिन नॉर्मली जो हमारा कम्युनिकेशन नेटवर्क होता है वो किस पर काम करता है? रेडियो वेव पर काम करता है। रेडियो वेव्स पर 10 की पावर माइनस तीन, दस की पावर तीन से लेकर दस की पावर माइनस तीन पर काम करता है माइक्रोवेव, और ये वाईमैक्स कहलाता है। WiMAX, is it clear? This one is the WiMAX. <laughs> क्यों नहीं करवाएंगे? सब पे करवाएंगे बेटा, क्यों नहीं करवाएंगे बेटा? ये तो मैंने मेरा फ्री इनिशिएटिव ले रखा है, कंप्यूटर पढ़ा रहा हूं आपको, तो बहुत ही मतलब अनुभवी फैकल्टी पढ़ा रहे हैं, मैं तो ये दो चार बातें जानता हूं, बता देता हूं थोड़ी सी, ठीक है, ठीक है, हाँ, हे ब्रो। <laughs> तो इज इट क्लियर? ठीक है, तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, मैं क्रिटिकल वे में बोल रहा था, मैं कंप्यूटर बहुत समय से पढ़ा रहा हूँ वैसे बेसिकली मैं बताऊं आपको तो। सो यूपीएससी के लिए बीएड और बीएसटी कुछ भी नहीं किया है सर, अब क्या बेटा, यदि आप एक ग्रेजुएट है ना, बीएड वगैरह करने की जरूरत नहीं है, यूपीएससी आप दे सकते हैं, ठीक है। चलो गुड इवनिंग सफेन, है ना। हम्म, तो जब एक पूरे शहर में, खासकर New York, the big the Big Apple, पता है न्यूयॉर्क शहर को किस नाम से जानते हैं? द बिग एप्पल। उसका जो शहर का शेप है ना, वो बिग एप्पल की तरह। Very good. World wide interoperability for microwave access. तो मैंने अभी क्या बोला था, वाईमैक्स जैसे नेटवर्क जो है वो मैन में प्रयोगित होते हैं, यूपीएससी में पूछा गया प्रश्न है। और मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क जैसी जगह पर ज्यादा फास्ट और स्पीड के लिए, बिल्कुल world wide interoperability for microwave access, इसमें माइक्रोवेव यूज होता है। और नॉर्मली हमारे जो कम्युनिकेशन होते हैं ना, उसमें रेडियो वेव का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। मैं सारी बातें हिंदी में बोल रहा हूं, ठीक है। और यहां पर जो ट्रांसमिशन की जो स्पीड होती है वो बहुत काफी तेज होती है। यहां पर man is less and congestion in the network. यहां पर, यहां पर क्या होता है, स्पीड वगैरह बहुत तेज होती है मैन में। और जो वाइड एरिया नेटवर्क है जिसे हम लोग वैन कहते हैं, ये बहुत सारे लैंस और interconnecting of multiple devices, multiple routers का कनेक्शन जो है वो वैन होता है। और कभी आपसे ये प्रश्न पूछ लेना कि दुनिया में, दुनिया का सबसे बड़ा वैन कौन सा है? World's largest WAN is internet. Internet दुनिया का सबसे बड़ा वैन है। क्यों? क्योंकि वो पूरे दुनिया भर में डिप्लॉयड है। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है आईएसपी, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, उसके द्वारा कंट्रोल होता है। WAN covers the large geographical area and it might be restricted within the bounds of the state. तो वैन क्या होता है कि एक बड़े स्टेट में भी हो सकता है, लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा जो वैन है that is internet. Is it clear? Internet is the world's biggest, ठीक है। हम्म, चलिए, फिर बात आ रही है कि वायरलेस लैन क्या होता है, जो कि जैसे आपका वाईफाई होता है, वाईफाई से हम लोग कई बीस पचास डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं, वो वायरलेस एरिया नेटवर्क हो गया। फिर स्टोरेज एरिया नेटवर्क क्या होता है, देखो स्टोरेज एरिया नेटवर्क में क्या होता है, मेरे पास स्क्रीन और कीबोर्ड है और माउस है और प्रोसेसर भी है, लेकिन सारा का सारा डेटा जो है ना किसी एक रिमोट प्लेस में जाके हार्ड डिस्क में स्टोर हो रहा है, जितने भी 10 15 20 50 कंप्यूटर जुड़े हैं। तो ये क्या होता है, स्टोरेज एरिया नेटवर्क, सैन, इसको सैन बोलते हैं। इनकेस सैन आ जाए एग्जाम में तो बता देना कि एक high speed special purpose network होता है जो कि सपोर्ट करता है डेटा स्टोरेज को, और सारे के सारे जो अलग-अलग कंप्यूटर्स हैं वो अपने फाइल्स को, डेटा को रिमोटली किसी एक स्टोरेज में सेव करते हैं। और ये क्या होता है, डेटा यहां से बहुत फास्ट स्पीड से इंटरकनेक्टिविटी की मदद से और फाइबर चैनल की मदद से ज्यादा फास्ट प्रोसेसिंग के साथ आता है। सर सर्वर और आईएसपी में कंफ्यूजन हो जाता है, बार बार दोनों का डिफरेंस बता दीजिए। चलिए अच्छा प्रश्न है इसलिए समझा देते हैं। सर्वर और इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर में रात दिन का अंतर है, रात दिन का अंतर है। एक प्रश्न आया है, मैं हमेशा बोलता हूं कि न सिर्फ यूट्यूब पे, मैं हमेशा आपको एक बात बोलता हूं कि आपके दिमाग में कोई प्रश्न आए और बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, सभी प्रश्नों का जवाब मैं देता हूं। इस प्रकार की क्लासेस आपको तुरंत इंस्टेंट मैं रिप्लाई दूंगा चीजों का। ऐसा ही मैं मेरी पेड क्लास में भी करता हूं कि मैं वहां पर तो बहुत अच्छा ऑप्शन होता है, सीधा दिखता रहता है पास में कमेंट। तो यहां पर क्या है, देखिए इन्होंने पूछा है एक तो सर्वर, इनमें रात दिन का अंतर है सर्वर, और दूसरा है, एक है सर्वर और एक है हमारा आ, सर्वर और दूसरा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। बेटा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है ना, ये तो एक प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन है, इट इज एन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। And the what is server here, server तो एक कोई भी कंप्यूटर होगा, कंप्यूटर यदि यदि बहुत लार्ज स्केल का एक्सेस डिमांड की आवश्यकता होती है तो ये एक सुपर कंप्यूटर हो सकता है। यदि यदि कंपैरेटिवली थोड़ा कम स्पीड की आवश्यकता है तो मेन फ्रेम कंप्यूटर हो सकता है। सुपर कंप्यूटर बहुत बड़े होते हैं, मेन फ्रेम उनसे छोटे होते हैं, उसके बाद मिनी कंप्यूटर होते हैं और सबसे छोटे माइक्रो कंप्यूटर होते हैं। तो basically server is the server is a hardware which provide services to the customer. कौन सी सर्विसेज? कि भाई आपका जो एसबीआई का डेटा है, एसबीआई का जो पूरा सर्वर है, वो आपको क्या सर्विस दे रहा है कि आप लोग ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो सर्वर ये है, जबकि पूरे विश्व में जो इंटरनेट डिप्लॉय हुआ है, ये तो बहुत बड़ी टर्म है, पूरे विश्व में जो इंटरनेट डिप्लॉय है, फैला हुआ है, यही इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है। यही क्या होता है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है। Is it clear?
नहीं आ, मेरे आ, भाई मेरा कहने का वो मतलब ये है कि यार यूपीएससी के पीछे स्टार्ट से पड़े हुए हैं और बीएड बीटीसी और कुछ नहीं किया घर वाले। देखो वो तो आपका पर्सनल डिसीजन था, क्यों नहीं किया, वो तो पैरेलल चलता रहता, वो तो कोई लोड वाली बात होती नहीं है। छोटे मोटे ये ये जो है ना आपके ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन तो चलते रहते हैं। देखो मैं तो ये बोलता हूँ कि आप फर्स्ट ईयर में हैं, आप ट्वेल्थ में फर्स्ट ईयर में आ गए, ग्रेजुएशन वगैरह चलता रहेगा। ग्रेजुएशन में आपके पचास परसेंटेज मार्क्स भी पास भी हो गए, लेकिन मान लो आप अपनी यूपीएससी की तैयारी फर्स्ट ईयर से जारी रख रहे थे और आपने ग्रेजुएशन पूरा करते ही आईएएस को पहली बार में निकाल दिया, तो वो ग्रेजुएशन कोई वर्थ का रहेगा क्या? So what is the larger goal? बड़ा गोल क्या है? To select in UPSC civil services, that is the larger goal. ये बात याद रखिए कि ये ग्रेजुएशन ट्वेल्थ इसमें इतने परसेंटेज थे वो थे, ये बहुत छोटी चीज रह जाती है। आपके बड़े लक्ष्य को बहुत टारगेट के साथ पढ़ाइए और उन लक्ष्य को बनाए भी रखिए। ऐसा नहीं हो कि मम्मी पापा ने बोला था इसलिए हमारे सर ने बोल दिया था कि ट्वेल्थ में तो है ना कोई बात नहीं आईएएस बनेंगे, और पता चला कि दो साल के बाद में छोड़ो ना क्या आईएएस बनना है, मौज लो। इसीलिए क्या होता है कंसिस्टेंसी, ट्वेल्थ में भी हायर परसेंटेज, फर्स्ट ईयर में भी, सेकंड ईयर में भी। Topper will always be topper, always remember this. एक व्यक्ति जो थ्रू आउट अपनी लाइफ में टॉपर है वो हमेशा टॉपर रहेगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर वो वो चीज प्रूफ करने का जज्बा है। वो सेकंड अपने आप को देख ही नहीं सकता है ना, वो अपने आप को सेकंड देख ही नहीं सकता है। तो ये एक टॉपर की खासियत होती है। इज इट करेक्ट, है ना? तो होता क्या है ना, कई बार क्या होता है ना, मतलब कुछ जो कुछ जो प्रोक्रेस्टिनेशन टालने वाले जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, नहीं फर्स्ट ईयर के अंदर, फर्स्ट ईयर के अंदर ना छोड़ो ना क्या पढ़ना है, मेरे को तो आईएएस बनना है, मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ रहा हूँ, सेकंड ईयर में आईएएस बनना है, थर्ड ईयर में जाके बम फुस हो गया, तो ना तो फर्स्ट ईयर का कैरियर ट्रैक सम, समझा आप लोगों ने, ना यूपीएससी समझा, दोनों में बर्बाद हो गया और फियास्को इन द लाइफ. ये नहीं चाहिए। ग्रेजुएशन पर भी अच्छा फोकस करो, यूपीएससी सिविल सर्विसेज पर भी फोकस करो। This is what I am I am talking about, है ना। सर जी क्लास पर ध्यान दे दीजिए। बेटा पीयूष, आप जो हैं बहुत शानदार आदमी है और सारी बातें आप ही बता देंगे मुझे। टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास और कंप्यूटर की कोई क्लास पढ़ा रहा होगा, वहां पर जाके क्लास देख लो यार, ठीक है। टाइम कम है तो मैंने तो नहीं बुलाया, टाइम है या नहीं आपके पास, मैंने तो आपको इनविटेशन नहीं दिया बिल्कुल भी, तो आप क्लास कहीं और कर लें। मेरी क्लास तो ऐसे ही चलेगी क्योंकि मेरा काम as a teacher, as a teacher मेरा काम समझाना भी है, तो मैं कोई आपको अकेले को लेके तो चलूंगा नहीं। मेरे को किसी ने प्रश्न पूछा है तो मैं उसका जवाब दूंगा ही दूंगा, ठीक है। आप कहीं और क्लास कर लीजिए, ठीक है बेटा, आप कहीं और जाइए। हाँ चलें, आई थिंक सर्वर और आईएसपी दोनों की दोनों चीजें समझ में आ गई आपको, सारी चीजें समझ में आ गई है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ तक यदि सारी बातें क्लियर हो गई हैं तो अब आगे चलते हैं हम लोग। यहाँ पर सारी बातें क्लियर है। हाँ, इसके बाद में आ रहा है पर्सनल एरिया नेटवर्क। अब क्या आ रहा है? Personal area network, PAN. PAN refers to interconnection. PAN का मतलब क्या हो गया कि भाई हमारे ही आपस के, हमारे ही जो कंप्यूटर्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक वाईफाई ले लिया, तो वाईफाई में क्या होगा, मेरे परिवार वाले लोगों का ही कनेक्शन करेंगे तो वो वाईफाई कहलाएगा, ठीक है। चलो, और वायरलेस पर्सनल नेटवर्क क्या हो जाए, वो वाईफाई वाला हो गया और आपस में जो है ईथरनेट वायर के, के साथ कनेक्टेड है तो पर्सनल एरिया नेटवर्क हो जाएगा, ठीक है। चलो अगले पॉइंट पे आते हैं। नेटवर्क आर्किटेक्चर क्या हो सकते हैं? दो अलग अलग प्रकार के नेटवर्क आर्किटेक्चर, ये भी आप समझ लीजिए एक बार। एक होता है client server architecture. Network architecture दो प्रकार के होते हैं, है ना, है ना। नेटवर्क आर्किटेक्चर दो प्रकार के होते हैं। पहला है पीयर टू पीयर आर्किटेक्चर और एक है client server architecture. Peer to peer में क्या होता है कि all devices in network no hierarchy among the computer, मतलब पीयर टू पीयर आपस में बस एक दूसरे से कनेक्टेड है, ऐसे कोई हायरार्की नहीं है कि एक लार्जर है कोई। Is it clear? चलो, तो यहां पर क्या हुआ, peer to peer architecture, peer to peer architecture पर बात कर लेते हैं, है ना। पीयर टू पीयर आर्किटेक्चर में क्या होता है कि task are allocated to all the devices to the network, there is no hierarchy among the computer and all of them are considered equal. Hierarchy होनी चाहिए, जैसे एक सर्वर है वो लार्जर कंप्यूटर है, छोटे छोटे कंप्यूटर उससे आपस में कनेक्टेड होंगे। तो लार्जर क्या है, ये क्लाइंट एंड सर्वर आर्किटेक्चर में क्या होता है, एक सर्वर की स्पीड ज्यादा होती है और फिर क्या होता है, सर्वर सर्विसेज देता है स्पीड के साथ में और सारा डेटा एक जगह रखा होता है, तो एक क्लाइंट जो है रिमोटली उसको कनेक्टेड होकर और उससे बहुत सारी चीजों के रिक्वेस्ट एक्सेस वगैरह जो है वो प्राप्त कर सकता है। तो नेटवर्क आर्किटेक्चर जो है बेसिकली दो प्रकार के। अब ये थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट है, ये थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट है, ये थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट है, और वो क्या है, आपस में बिल्कुल किसी प्रकार का डिस्प्यूट नहीं करे तो अच्छा रहेगा। Please do not have any dispute and any negative exchange of word in my class. कोई भी ना सफिन आप भी ना करें और पीयूष भी आप भी ना करें, प्लीज बी काम डाउन, ठीक है, शांत रहेंगे तो अच्छा रहेगा। अब मैंने आपको प्रोटोकॉल्स बहुत सारी पढ़ाई है, can you recall that, can you recall that protocols क्या क्या थी? प्रोटोकॉल्स थी, good evening, good evening. Protocols क्या थी? Protocols are the set of rules, जैसे मैंने बताया था आपको, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है ना, simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol और file transfer protocol, dynamic host control protocol, POP post office protocol. पता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है? दोनों ही रिलेटेड है, है ना, दोनों ही रिलेटेड है आपस में। आ, आ, किसके लिए होती है इंटरनल इंटर रिलेटेड?
चलो SMTP, FTP, file transfer protocol, file transfer protocol, हाँ है ना। हम्म, तो प्रोटोकॉल्स क्या है, एक गाइडलाइन होती है जिसके तहत क्या है ना। और हाँ एक और चीज ये भी पढ़ लो आप, एक एग्जाम में ये प्रश्न आया तो जरूर आप बता सकते हैं। एक होता है, एक होता है बेटा इंटरनेट, इंटरनेट, इंट्रानेट, और एक होता है एक्स्ट्रानेट, एक्स्ट्रानेट, इंटरनेट, इंट्रानेट और extranet, dynamic host control protocol, ये सब मैंने आपको पढ़ाया है, ये सब मैंने आपको पढ़ाया है ना, डायनेमिक होस्ट कंट्रोल प्रोटोकॉल वगैरह, और पूरा का पूरा जो, आ, ओएसआई लेयर मॉडल है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन जो मॉडल है वो हमने पढ़ा है, है ना। तो इंटरनेट एक होता है इंट्रानेट और एक होता है एक्स्ट्रानेट, दोनों में क्या है देखिए, इंटरनेट जो पूरे विश्व भर में डिप्लॉयड है, पूरे वर्ल्ड में डिप्लॉयड है, वो है इंटरनेट। और एक कोई लोकल एरिया में, लोकल एरिया में कोई चीजें, कंप्यूटर्स वगैरह डिवाइसेस, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि, अ, रिलायंस कंपनी है, रिलायंस कंपनी है, या फिर कोई, अ, टाटा की जो कंपनी है और उनका बहुत बड़ा नेटवर्क है, कोई बहुत बड़ी, अ, फर्म है उनकी, तो वहां पर जो कंप्यूटर कनेक्टेड होंगे वो इंट्रानेट होंगे। और जब इंटरनेट और इंट्रानेट दोनों जुड़ जाएं तो वो क्या कहलाता है, एक्स्ट्रानेट कहलाता है। एक्स्ट्रानेट क्या है, इंटरनेट प्लस इंट्रानेट। मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। Good evening, good evening, good evening. मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। मान लीजिए टाटा की एक कंपनी, मुझे ध्यान है अहमदाबाद में भी है, दिल्ली में भी है और जमशेदपुर में भी है। तो ये सभी क्या हैं भाई, इनकी जो सीक्रेट बातें हैं भाई, कंपनी की अपनी भी तो सीक्रेसी होती है, तो इनको क्या किया जाता है, एक डेडिकेटेड जो है इंटरनेट पे इस प्रकार की सुविधा होती है कि इनका डेटा हैक ना हो। तो अहमदाबाद, दिल्ली, जमशेदपुर, यहां पर क्या होता है, ये जो पूरा इतना जो लाइन्स है ये किसकी मदद से, इंटरनेट, ये इंटरनेट है। और यहां पर जो बड़ी फर्म है अहमदाबाद में वो एक इंट्रानेट है, लोकली कनेक्टेड कंप्यूटर, इंट्रानेट, जो कि एक लोकली कनेक्टेड कंप्यूटर है जमशेदपुर में भी और दिल्ली में भी। तो यहां पर जो इंटरनेट प्लस इंट्रानेट के कॉम्बिनेशन से क्या बनती है, इंटरनेट प्लस इंट्रानेट के कॉम्बिनेशन से एक्स्ट्रानेट बनता है। इंटरनेट प्लस एक्स्ट्रा इंट्रानेट जो है ना वो एक्स्ट्रानेट बना देता है। यहां तक सारी बात क्लियर, यस और नो, है ना। चलो तो ये सारी पॉइंट्स क्लियर हो गए आपको, सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। अब आगे बढ़ते हैं। सो ईथरनेट प्रोटोकॉल समझ में आ गया। अब देखिए ईथरनेट क्या होता है, व्हाट इज एन ईथरनेट। पहले तो दो चीज समझिए कि बस क्या होता है। बसेस मैंने पढ़ाया था आपको पहली क्लास में कंप्यूटर की, बसेस क्या होता है।
हमारे कंप्यूटर का जो हार्डवेयर है, कौन सा हार्डवेयर? जहां पर हमारा मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड में माइक्रो प्रोसेसर है म्यूपी, उसमें रैम है, रोम है, कैशे है, वो आपस में क्या वायर लाइन से कनेक्टेड है, सब सब चीजें वायर लाइन से कनेक्टेड है। तो वो जो वायर लाइन है अपने एक कंप्यूटर के हार्डवेयर में, वो बसेस कहलाती है। आपका मोबाइल फोन का जो पत्ता देखते हो ना आप, वो भी क्या है, है ना, वायरलेस है ना, ठीक है, इज इट क्लियर, है ना। अच्छा कौन बताएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है, इंटरनेट के फाउंडर कौन है, who is the founder of internet, कौन बताएगा, देखते हैं कौन बताएगा, who is the founder of internet. बहुत बढ़िया। हम्म, ईथरनेट, ईथरनेट क्या होता है? Ethernet is the most widely used LAN. Ethernet सबसे ज्यादा लैन टेक्नोलॉजी में प्रयोगित होता है, मतलब ये एक प्रकार की वायरलाइन होती है that defines wiring and signalling standard and physical layer. मैंने आप लोगों को एक चीज बताई थी कि जो ओएसआई लेयर मॉडल है, जो एक एएसआई लेयर मॉडल है, ऐसा सात, एक दो तीन चार पांच छह और ये सात, तो यहां पर फिजिकली, फिजिकली जो कनेक्टेड है उसके लिए ईथरनेट का प्रयोग होता है। जो केबल है वो ईथरनेट है, है ना। बॉब कान सर्फ, अच्छा हाँ बिल्कुल ठीक है, है ना, गुड, अभी बताया था थोड़ी देर पहले, गुड। तो ईथरनेट बेसिकली चीजों को, और हाँ ये चीज याद रखना, eight zero eight zero eight zero two point three ये एक स्टैंडर्ड है। जैसे वायरलेस नेटवर्क होता है ना, उसके लिए eight zero two point one one, wireless network जो है वो eight zero two point one one है, eight zero two point one one. तो ईथरनेट ये हो गया, प्रोटोकॉल ये हो गया। फिर बात आ रही है टोकन रिंग की, फिर किसकी बात आ रही है, टोकन रिंग। आप लोगों को मैंने बेटा टोकन रिंग भी बताया था कि यदि आप याद कर सके तो। What is a token ring? Token ring क्या होती है और किसमें प्रयोगित होती है टोकन रिंग? तो देखिए ये जो टोकन रिंग है, मैंने आपको बताया था कि जो रिंग टोपोलॉजी होती है, याद आ रहा है टोकन रिंग किसमें टोपोलॉजी बताई थी ना, tree star bus, tree star bus, mesh topology, hybrid topology. तो जो टोकन रिंग है वो रिंग टोपोलॉजी में टोकन रिंग का प्रयोग होता है इसमें, ठीक है। तो ये क्या है, टोकन रिंग क्या है एक प्रकार की, it is a local area network topology. Topology का मतलब क्या होता है, topology is a way to connect the internet among each other. Topology क्या है, कंप्यूटर को एक दूसरे से कनेक्ट करने का एक तरीका होता है, ठीक है। Where nodes are arranged in ring topology, जहां पर नोड्स जो है वो टोपोलॉजी में है ना, where nodes are arranged in a ring, एक रिंग में, इसीलिए बोला था रिंग टोपोलॉजी, ये पूछा जा सकता है टोकन रिंग किससे रिलेटेड है। और जो टोकन रिंग में जो लैन कनेक्ट होता है उसके लिए स्टैंडर्ड क्या है, 802.5। वायरलेस नेटवर्क के लिए क्या है, 802.11, ये स्टैंडर्ड है।
और ये 802.3 है। Is it clear? Is it clear to you? Yes. The data passes between nodes on the network until it return to the source. और डेटा तब तक पास होता रहता है जब तक कि वो जहां पर जो सोर्स स्टेशन है वहां पर नहीं पहुंच जाता। Bob Kahn and Vinton Cerf, yes, 1970। तो ये 802.5 ये टोकन रिंग, 802.3 ईथरनेट के लिए जो वायरलाइन कनेक्टेड होती है, और एक और होता है फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, आ, हाँ, अरे कहाँ गए, हम्म, ये भी एक तरीका है। F D D I is a optical data communication, जहां पर हम लोग फाइबर ऑप्टिक्स का प्रयोग करते हैं वायरलाइन के रूप में, है ना। टोकन रिंग में 802.5 है। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना। और यहां पर केबल के तौर पे फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस का प्रयोग होता है, फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा कम्युनिकेशन का प्रयोग होता है, ठीक है। अब बात आ रही है नेटवर्क टोपोलॉजी की। बेटा मैंने आपको ये फिजिकल टोपोलॉजी वैसे सब पढ़ा दिया, तो शायद मुझे रिपीट, मैं रिपीट नहीं करूंगा क्योंकि मेरी पहले की कंप्यूटर क्लास में मैंने बता दिया आपको bus topology, ring topology, tree topology, mesh topology, star topology, और इनके बहुत अच्छे से मैंने डायग्राम दिखा दिखा के आपको और उनके अंदर क्या लूप होल्स हैं, क्या कमियां हैं सब में, वो सब भी बताया था। Topology is the way to connect, या topology is the an arrangement of the network nodes and connecting lines, कि उनको कंप्यूटर्स को आपस में कैसे कनेक्ट किया गया है। तो रिंग टोपोलॉजी वगैरह सब कुछ बता दिया, ट्री, स्टार, मैश, हाइब्रिड, है ना। तो आपकी स्क्रीन पर एक प्रश्न आया हुआ है, बताइए आंसर दीजिए। आपकी स्क्रीन पर एक प्रश्न आया हुआ है, बताइए क्या होगा आंसर, बताइए क्या होगा। Bluetooth is an example of which of the following network. Bluetooth क्या है? एक पैन है, पर्सनल एरिया नेटवर्क है, या एक वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क है, दोनों हैं, 1 एंड 3 है या 1 एंड 2 है। ब्लूटूथ में तो मैन का तो एग्जाम्पल नहीं आएगा। देखो हाँ, पैन का एग्जाम्पल, बेटा ब्लूटूथ जो है पैन है या वायरलेस? बेटा मेरे हिसाब से वायरलेस वाला एग्जांपल ठीक नहीं लग रहा। मैन जो है वो तो पूरे शहर में होता है, तो ये तो कट कर दीजिए। अब एक के साथ दो बोल रहा है, एक के साथ तीन बोल रहा है, तो मैन तो है ही नहीं, तो ये दोनों कट गए। फिर बचा पैन या फिर वी पैन। इस तरह से एलिमिनेशन किया करो हमेशा, है ना। तो यहाँ पर वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क हो सकता है ना, क्योंकि ब्लूटूथ तो वायरलेस है। एक बार देखते हैं क्या दे रहा है आंसर। दो दिया, पैन दिया, पर्सनल एरिया नेटवर्क है। चलो इन्होंने पर्सनल एरिया नेटवर्क दिया according to the option VLAN answer will. हाँ बेटा ये गलत दिया हुआ है, देखो देखो इसने आंसर क्या दिया है यहाँ पर। ऑप्शन भले ही इसने दो दिया है, लेकिन इन्होंने एक्सप्लेनेशन भी दिया है। क्या बोला देख लो, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको पैन भी दिया है और डब्ल्यू लैन भी दिया है, तो ये वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क ज्यादा सही है। More correct answer will be this. समझ में आया? यस सर। तो देख लो इसने एक्सप्लेनेशन भी दिया है, है ना। और ये ब्लूटूथ की मदद से, पता है ब्लूटूथ ऐसा थोड़ी हमारे मोबाइल में होता है, ब्लूटूथ तो हमारे पेन ड्राइव, ब्लूटूथ तो हमारे प्रिंटर, हमारे है ना प्रिंटर में, वायरलेस पैन में, including phones, wireless keyboards, wireless mic, printer, barcode scanner, game console इत्यादि में सब में होता है। तो ये जो है, ये जो है, ये अपने आप में, हाँ पहला क्वेश्चन क्लियर। और दूसरा बताइए, each telephone regional office need to be connected to every other regional office. This is an example of which of the following? ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बताइए, टोपोलॉजी के ऊपर एक प्रश्न आया है, आपको यदि पता है बस टोपोलॉजी क्या होती है, एक वायर लाइन पे अलग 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 कंप्यूटर जुड़ गए। रिंग में क्या होता है अभी बताया था रिंग में, तो मैश टोपोलॉजी में तो क्या होता है, हर कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से कनेक्टेड है, वो मैश टोपोलॉजी है। और जो ट्री टोपोलॉजी है वो मैंने आपको बताई थी, एक हायरार्की होती है, हाँ, और ये हायरार्की, ये फिर ये ट्री टोपोलॉजी में कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार से, ठीक है। फिर फाइनली आया मैश टोपोलॉजी, तो मैश टोपोलॉजी होगा, हाँ ब्लूटूथ तो वायरलेस ही होंगे ना बेटा, हाँ मैश टोपोलॉजी, मैश टोपोलॉजी क्यों? क्योंकि हर एक कंप्यूटर जैसे दूसरे कंप्यूटर से कनेक्टेड है, तीन कंप्यूटर है, ये इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, फिर ये इससे भी होगा, ये इससे भी होगा और ये इससे भी होगा, तो इस प्रकार से सारे एक दूसरे से कनेक्टेड है, वो मैश टोपोलॉजी कहलाएगा, है ना। चलिए, और मैंने आपको एक फॉर्मूला भी बताया था, याद आ रहा है आपको? नंबर ऑफ कितनी वायर लाइंस चाहिए, मान लीजिए चार कंप्यूटर्स को आपको कनेक्ट करना है। Let consider that you need to connect four different computer with the mesh topology, then then how many number of wires are required there, कितने वायर्स की रिक्वायरमेंट होगी? तो the formula is n, n minus one upon two. This is the same formula of the handshake.
आपको याद आ रहा है जब रीजनिंग आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर यही जो फॉर्मूला है वो हैंडशेक में भी, कि एक पार्टी में गए, दस लोग थे, आप बताइए कि सबने एक दूसरे से एक एक बार हाथ मिलाया तो कितनी बार हैंडशेक हुए होंगे, तो शायद उसका पचपन आंसर आता है, if I am not wrong, पचपन आता है या पैंतालीस आता है, अभी देखते हैं। यदि दस लोग हैं पार्टी में, दस, दस माइनस एक अपॉन दो, तो ये पांच आ जाएगा, नहीं पैंतालीस आएगा, तो फोर्टी फाइव। तो दस लोग, और इसी प्रकार से चार कंप्यूटर हैं, कितने वायर्स की आवश्यकता पड़ी, चार, चार माइनस एक अपॉन दो, two this will be, and छह वायर्स लाइंस की आवश्यकता होगी। Is it clear? चलिए, तो ये पूरा फॉर्मेट आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। Is it clear, है ना, सारी बातें क्लियर? कैंपस एरिया जो नेटवर्क होता है वो किसी यूनिवर्सिटी के अंदर जो होता है ना, यूनिवर्सिटी के अंदर जो एरिया होता है वो कैंपस एरिया नेटवर्क होता है, N N minus one by two. Yes, handshake का फॉर्मूला भी यही है जो आप रीजनिंग में पढ़ते हैं, ठीक है, हम्म, जो आप लोग रीजनिंग में पढ़ते हैं। हाँ चले आगे बढ़े। हम्म, अब आपको एक बहुत शानदार टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं, और ये, ये जो है ना, ये टॉपिक आपके epfo में बहुत मदद करेगा, ठीक है। बैठ जाता हूँ यार, मेरे को थोड़ा सा है ना, आज, आज मेरी क्लासेस बहुत ज्यादा हो गई हैं और मुझे नहीं लगता कि इस टॉपिक में आ, मैं आपको बैठे बैठे सब कुछ समझा दूंगा, घूमने की आवश्यकता पड़ेगी नहीं मुझे। तो आज मैं बहुत दिनों बाद बैठ के पढ़ा देता हूँ यार गाइस, कोई दिक्कत आपको, कोई ऐतराज? हाँ, तो यहाँ पर जो जिस सॉफ्टवेयर की बात कर रहा है, गोल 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 घूमे जा रही है ये। हाँ <laughs> तो देखिएगा यहाँ पर अब हम लोग सॉफ्टवेयर के बारे में बात करने वाले हैं। सॉफ्टवेयर है ना, तो क्या होता है सॉफ्टवेयर? सॉफ्टवेयर क्या होता है? Software is an intangible. Software जो है वो इनटेंजिबल होता है, जिसे छुआ ना जा सके, टेंजिबल और इनटेंजिबल। हार्डवेयर क्या होते हैं? हार्डवेयर टेंजिबल होते हैं, जिन्हें छुआ जा सके। हार्डवेयर आर टेंजिबल और अरे यार गोल बहुत घूमती है ये चेयर, ठीक कौन है। तो टेंजिबल और इनटेंजिबल दो प्रकार की होती है। तो यहां पर जो software is a software is a group of instruction that instruct a computer to do specific task. जैसे हाँ नमस्कार, बहुत बढ़िया, दिल बना दिए प्यारे प्यारे। तो <laughs> यहां पर थैंक यू बेटा अफसाना, धन्यवाद, आप लोग ध्यान भी रखते हैं सर का, ये है बहुत अच्छी बात है, थैंक यू, वेरी गुड। तो एमी ने एक बात बोली है, software are the set of program. Yes, देखो यहां पर एक चीज याद रखना, a program, a program is a set of codes. ध्यान से सुनिएगा, यदि आपको कोई पूछे कि एक प्रोग्राम क्या होता है, program, so program is a set of code, program is a set of code and set of program is known as software. बहुत सारे एक सॉफ्टवेयर बहुत से प्रोग्राम्स हो सकते हैं जो अलग-अलग टास्क या फंक्शन करते हैं, और set of software is called software suite. Software suite, कोई एग्जांपल देगा सॉफ्टवेयर सूट क्या होते हैं? सॉफ्टवेयर सूट क्या होता है? S U I T E. जैसे माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस है, उसमें आपको पावर पॉइंट, एक्सेल, उसमें आपको पावर पॉइंट, एक्सेल, वर्ड और एम एस एक्सेस सब कुछ मिलता है ना। हाँ, तो हार्डवेयर को टच किया जा सकता है, इनको टच नहीं किया जा सकता। और ये एक पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करवाने में मदद करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे पीडीएफ रीडर आपको पढ़ने में मदद करवा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट, ये पावर पॉइंट चल रहा है पूरा, ये एक अपने आप में सॉफ्टवेयर है। लेकिन power point, Word, Excel, MS Access, database के लिए जो होता है, ये सभी जो होते हैं इनका कॉम्बिनेशन को सॉफ्टवेयर सूट कहते हैं। जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का सूट लिया है आपने, S U I T E. Is it clear? ये पॉइंट क्लियर है ना? हम्म, ठीक है। हाँ, अब आगे का सुनिए। दो प्रकार के, ध्यान से सुनना, मैं जो कहानी बोल रहा हूं ना वो कहानी काफी है, बोर्ड पर देखने की भी आवश्यकता नहीं, सुनते जाना। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है एक, और एक होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या बोला बेटा? एक के सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं और दूसरे प्रकार के होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है और एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर बेसिकली हार्डवेयर को गवर्न करने के लिए होते हैं। एग्जांपल दूं, सिस्टम सॉफ्टवेयर का सबसे बेहतरीन एग्जांपल जो कि इसमें कोई ऑप्शन दिया भी नहीं है, कर्नल। आपने कभी नाम सुना है? सिस्टम को, हार्डवेयर को सीधा सीधा जो गवर्न करता है वो है कर्नल। जैसे मैंने बोला हार्डवेयर, हार्डवेयर को डायरेक्टली जो कमांड हार्डवेयर के साथ जो कम्युनिकेट करता है वो कर्नल। ये एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर ही है, सॉफ्टवेयर ही है लेकिन सिस्टम सॉफ्टवेयर, क्योंकि हार्डवेयर को गवर्न कर रहा है। और कर्नल को जो कमांड दे रहा है वो ऑपरेटिंग सिस्टम दे रहा है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, लाइनक्स वगैरह। तो ऑपरेटिंग सिस्टम कर्नल की मदद से हार्डवेयर पर पूरा कंट्रोल गवर्न करता है। तो कर्नल क्या है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? चूंकि हार्डवेयर को कंट्रोल कर रहा है इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है।
ऑपरेटिंग सिस्टम और हार्डवेयर के बीच में कौन बैठा होता है? कर्नल बैठा होता है। यदि आपको एक हायरार्की बताऊं तो ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। ये है एक यूजर, यूजर अपनी कमांड को देता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की मदद से। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम की, ऑपरेटिंग सिस्टम से के थ्रू चलते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम के नीचे कर्नल होता है और कर्नल के नीचे हार्डवेयर होते हैं। तो इस प्रकार से यूजर जो कमांड देता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, वो ऑपरेटिंग सिस्टम के पास जाता है और ऑपरेटिंग सिस्टम कर्नल की मदद से हार्डवेयर पर कंट्रोल करता है। ये है पूरा प्रोसेस, ठीक है। तो एक और एग्जांपल याद रखना, मान लीजिए जब भी कभी भी आप पहली बार अपनी लाइफ में पहली बार कोई भी हार्डवेयर को प्लग इन करते हैं, आज की तारीख में सारे माउस, प्रिंटर है ना, और प्लॉटर और कीबोर्ड्स, ये क्या है? Plug and play devices. आपने लगाया, थोड़ी देर में वो गोला घूमेगा, वो सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेगा, क्योंकि उस हार्डवेयर में ऑलरेडी एक सॉफ्टवेयर होता है, और फिर हमारे कंप्यूटर और इन हार्डवेयर के बीच में कम्युनिकेशन स्टार्ट हो जाता है। यही होता है ना, प्लग एंड प्ले डिवाइसेस आ गई हैं। तो प्रिंटर जब इंस्टॉल करोगे तो प्रिंटर का अपना एक डिवाइस ड्राइवर होगा। यदि आप माउस को इंस्टॉल करोगे उसका अपना एक डिवाइस ड्राइवर होगा। तो ये क्या है, एक्चुअल में उस हार्डवेयर को गवर्न कर रहा है ना। Language translator is the most important topic in this segment. तो अब थोड़ा सा खड़ा होना पड़ेगा, टॉपिक टफ है तो समझाने के लिए तो खड़ा होना पड़ेगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, याद रखना। यूटिलिटी प्रोग्राम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। यूटिलिटी प्रोग्राम जैसे एग्जांपल देता हूं यूटिलिटी प्रोग्राम का। यूटिलिटी प्रोग्राम्स वो प्रोग्राम है, वैसे तो मैं आपको सटीकता से बताऊं, रुकिए रुकिए, ये इन्होंने है ना सही नहीं दिया, मैं सही करके बता देता हूं, क्योंकि देखो ये कंटेंट यहां पर थोड़ा सा गलत है, सुनिएगा। सॉफ्टवेयर्स जो होते हैं, सॉफ्टवेयर को मैं शॉर्टकट में लिख दूं ऐसे, software, basically softwares are of three types. एक तो है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक है यूटिलिटी, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, और तीसरा है हमारा utility software, system software, utility software, and the third one is application software. Application software, application software क्या होते हैं? Can anyone tell me which are the application software? नहीं, ड्राइवर सॉफ्टवेयर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं होते बेटा, ऐसा नहीं है। नहीं सगनिक रुको, मैं बता रहा हूं आपको, रुको। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में एग्जांपल क्या हो गया, जैसे एमएस वर्ड, पावर पॉइंट, है ना, और power P O I N T, power point, या फिर एडोब रीडर, एडोब रीडर जैसे आर ए डी आर, जैसे वीएलसी प्लेयर, वीएलसी प्लेयर क्या होता है, आपको गाना सुनाता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, जो हार्डवेयर पे गवर्न कर रहा है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम, है ना। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को अलग से रखा जाता है। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है, utility software are the additional software, additional मतलब अलग से होता है, additional software which we get, which we get with operating system. Utility software वो सॉफ्टवेयर है जो हम लोग अलग से प्राप्त करते हैं, additional software which we get with operating system के साथ में प्राप्त करते हैं। एग्जांपल बताऊं आपको भाई, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में जो एंटीवायरस आता है, एंटीवायरस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में जो आ रहा है फ्री, वो क्या है, एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। Is it clear? इसी प्रकार से यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का एक और शानदार एग्जांपल है फायरवॉल। फायरवॉल, फायरवॉल क्या होता है, कोई भी अनऑथराइज्ड एक्सेस होने वाला है तो फायरवॉल उस अनऑथराइज्ड एक्सेस को रोकता है, बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में आता है। तो utility software are those software which we get additionally with the, with the operating system. Is it clear to you? है ना, I know VLC player जिस पे आपने गाना सुना है। अब सिस्टम सॉफ्टवेयर की बारी आ रही है। Operating system, operating system, system software क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम, और क्या क्या हो सकते हैं बताइए। सिस्टम सॉफ्टवेयर और कौन कौन से हो सकते हैं, can you tell me? System software में आपका डिवाइस ड्राइवर, और ये लिस्ट हमेशा पूछी जाती है, डिवाइस ड्राइवर फिक्स क्वेश्चन है एग्जाम का। फर्स्ट ये, सेकंड ये, third, operating system, device driver, और कोई बताएगा? हाँ, विंडो डिफेंडर, विंडो डिफेंडर भी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, क्या बात है, window defender, yes yes yes. Device driver हो गया, और ट्रांसलेटर, नीचे अपने नीचे नीचे है तो device driver, device driver, operating system, system software, है ना, operating system, device driver, right, device driver, operating system, और है ना, और एक और लैंग्वेज ट्रांसलेटर। लैंग्वेज ट्रांसलेटर तो अभी पूरा पढ़ाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। लैंग्वेज ट्रांसलेटर, है ना, लैंग्वेज ट्रांसलेटर फोर्थ पॉइंट। तो operating system, device driver, language translator, है ना, और हाँ एक और वो है, बहुत अच्छा नाम है, Linker and loader. Linker and loader, अभी ये भी समझाऊंगा ये दोनों क्या होते हैं। लिंकर और लोडर भी क्या है, ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर। अभी नाम याद कर लो, इसका पूरा एक एक चीज बताऊंगा। डिवाइस ड्राइवर भी। नीलिमा विश्वास जी, बायोस तो एक हार्डवेयर चिप होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। वैसे हाँ, नो डाउट आप सही बोल रहे हैं, basic output input output system एक हार्डवेयर भी है, लेकिन उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है ना, जो सॉफ्टवेयर है बायोस में, जो सॉफ्टवेयर है बायोस के अंदर, जो एक सॉफ्टवेयर है बायोस के अंदर जो एक सॉफ्टवेयर है वो है क्या, बायोस के अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो मुझे अब आपको क्या पढ़ाने है, मुझे अब आपको लैंग्वेज ट्रांसलेटर पढ़ाना है और लिंकर और लोडर पढ़ाना है, लिंकर और लोडर पढ़ाना है। चले शुरू करें, एक बार दम लगा के शेयर कर दो ना यार। सर टोटल क्वेश्चन कितने आते हैं कंप्यूटर में? बेटा टोटल क्वेश्चन जो है आ, पांच से दस के बीच में आएंगे। बेटा सुनिए मेरी बात, आ, एक बार दम लगा के वीडियो को शेयर कर दीजिए। हाँ, कंपाइलर, असेंबलर और इंटरप्रेटर। तो मेरे को आपको दो चीजें समझानी है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर और लिंकर। डिवाइस ड्राइवर आपको बता दिया मैंने कि कोई भी नया हार्डवेयर को कनेक्ट किया जाएगा कंप्यूटर के साथ में, नए हार्डवेयर को यदि कनेक्ट किया जाएगा तो वो डिवाइस ड्राइवर अपने आप उस कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड हो जाएगा। ठीक है, चलो तो अब यहां पर बात करने वाले हैं, आ, अब यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं आ, हाँ, लैंग्वेज ट्रांसलेटर के बारे में। लैंग्वेज ट्रांसलेटर के बारे में बेटा शायद ना, I am not sure, लेकिन मेरी आज ना अगली वाली क्लास में देखता हूँ, ले लूंगा, ले लूंगा। मेरा मन नहीं हो रहा, हिम्मत नहीं, आज थोड़ी सी टूटी पड़ी हिम्मत, लेकिन चलो ले लेंगे आज की क्लास। लैंग्वेज ट्रांसलेटर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए, आपके एग्जाम के लिए। L A N G U A G E, language, language translator, language translator, भाषा अनुवादक। हिंदी में क्या बोलते हैं? भाषा अनुवादक। क्या काम होगा इनका? देखिए क्या होता है, सबसे पहले समझिए कि हमारी जो ह्यूमन रीडेबल, हमारी जो ह्यूमन रीडेबल लैंग्वेज है, इसको क्या कंप्यूटर समझ पाता है? नहीं समझ पाता। वी स्पीक, कम्युनिकेट और we write in human readable form. पहला point, we speak, communicate, write, read in human readable form, but computer do not understand it. And what computer understands? Basically computer understand the binary machine language. Machine language को समझता है कंप्यूटर, मशीन लैंग्वेज। और मशीन लैंग्वेज क्या होती है? मशीन लैंग्वेज ही होती है बाइनरी लैंग्वेज, बाइनरी लैंग्वेज।
बाइनरी लैंग्वेज ये तो ह्यूमन रीडेबल लैंग्वेज और मशीन लैंग्वेज। अब हमें क्या होता है ना, जब भी कभी ह्यूमन, ह्यूमन जब भी कंप्यूटर से बात करना शुरू करता है तो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म है, ह्यूमन रीडेबल फॉर्म जो है वो बाइनरी में कन्वर्ट होनी चाहिए, जीरो वन में। वो कन्वर्ट होने के बाद में सॉफ्टवेयर में जाती है, सॉफ्टवेयर जो है ऑपरेटिंग सिस्टम की मदद से हार्डवेयर को कंट्रोल करता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के बाद कर्नल से कमांड जाती है, कर्नल, और कर्नल के बाद में ये हार्डवेयर को, एच डब्ल्यू का मतलब हार्डवेयर। तो बेसिकली क्या होता है, ह्यूमन लैंग्वेज बाइनरी में कन्वर्ट होगी जीरो वन जीरो वन में, जो भी बात है, चाहे मैथ्स है, चाहे हमारे वर्ड्स है, चाहे ए लेटर है, बी लेटर है, ये सब है ना बाइनरी में कन्वर्ट हो जाता है, zero one zero one, zero one zero one में ये कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इज इट क्लियर? तो ह्यूमन बाइनरी में कन्वर्ट हो गया, फिर सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम, कर्नल और फिर हार्डवेयर। तो अब लैंग्वेज ट्रांसलेटर का रोल आपको समझ में आ गया होगा कि कोई ना कोई एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर ऐसा चाहिए होता है जो कंप्यूटर से बात कर सके। तो भाषा अनुवादक बेसिकली तीन प्रकार के हैं। पहला है, पहला है इंटरप्रेटर। रुकिए रुकिए, पहले असेंबलर को लिखता हूं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है, पहला है, पहला है असेंबलर। असेंबलर टोटल कितने भाषा अनुवादक है बेटा? टोटल तीन है। असेंबलर ये एक भाषा अनुवादक है, लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। इसका मेनली रोल क्या है? What is the main role of an, an assembler? Assembler का मेन रोल क्या होता है बताइए। ये बेसिकली लो लेवल, असेंबलर का मेन रोल क्या होता है? असेंबलर जो है असेंबली भाषा को, असेंबली लैंग्वेज को, N G U A G E, assembly भाषा को बाइनरी या मशीन भाषा में कन्वर्ट करता है, बाइनरी या है ना बाइनरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है ये। अब आप बोलेंगे सर असेंबली लैंग्वेज कौन कौन सी है? तो जो आपने पढ़ा था ना कि फोर्ट्रान, फोर्ट्रान, फोर्ट्रान जो भाषा है, फॉर्मूला ट्रांसलेशन, जो पास्कल है, पास्कल लैंग्वेज, जो आपने एल्गोल सुना था, ALGOL, algorithmic language, Fortran, Pascal, these all are the assembly languages. ये सभी क्या है? असेंबली लैंग्वेजेस हैं।
जो नॉर्मली असेंबली लैंग्वेज जो थी ना, वो सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज थी, सेकंड जनरेशन। फर्स्ट जनरेशन में तो बाइनरी थी, जीरो वन जीरो वन में हम लोग पंच कार्ड से इनपुट दे रहे थे जो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर थे। सेकंड जनरेशन, सेकंड जनरेशन के जो सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर में ये थी। तो असेंबली भाषा को जो बाइनरी भाषा में कन्वर्ट करता है वो है एक असेंबलर। सेकंड और थर्ड, एक है इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर और एक है कंपाइलर, ये तीसरा हो गया। इंटरप्रेटर क्या करता है, ध्यान से सुनना, जो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करे। What is an interpreter? जो हाई लेवल लैंग्वेज को, हाई लेवल लैंग्वेज का मतलब है जो थर्ड जनरेशन की भाषा थी, जो फोर्थ जनरेशन की भाषा थी या जो फिफ्थ जनरेशन की भाषा थी, है ना, उनको ये लो लेवल लैंग्वेज। और एक बात याद रखना, लो लेवल लैंग्वेज कौन सी होती है, लो लेवल लैंग्वेज भी बता देता हूं। जो लो लेवल लैंग्वेज है वो है एक तो असेंबली लैंग्वेज जो है वो लो लेवल लैंग्वेज है, और जो बाइनरी लैंग्वेज है, मतलब असेंबली या बाइनरी जो लैंग्वेज है बेसिकली वो लो लेवल लैंग्वेज है। तो इंटरप्रेटर किसको कन्वर्ट करता है, हाई लेवल लैंग्वेज। जैसे थर्ड जनरेशन में थी सी, फोर्थ जनरेशन में थी C plus plus, fifth generation में आ गई जावा, डॉट नेट इत्यादि। ये है हाई लेवल लैंग्वेज। तो हाई लेवल लैंग्वेज को जो लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है वो है एक इंटरप्रेटर। इसी प्रकार से कंपाइलर भी क्या करता है, सेम का हाई लेवल लैंग्वेज को ये भी लो लेवल लैंग्वेज में ही कन्वर्ट करता है। फिर जो लो लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करने के लिए असेंबलर जो है वो असेंबली से बाइनरी में कन्वर्ट करेगा और कंप्यूटर को एक इनपुट मिल जाएगा। कंप्यूटर को क्या मिल जाएगा, एक इनपुट मिल जाएगा। तो high level language low level language में कन्वर्ट हो गया। Is it clear, है ना? अब आप बोलेंगे जब दोनों का एक ही काम है, इंटरप्रेटर और कंपाइलर का, तो दोनों में अंतर क्या है? बेसिकली क्या होता है, एक कंपाइलर जो कंप्यूटर के जो बेटा कोड होते हैं, एक कंपाइलर में जो कंप्यूटर के जो कोड होते हैं ना, वो एक साथ एग्जीक्यूट होते हैं। पहला कोड एग्जीक्यूट हुआ, दूसरा हुआ, तीसरा हुआ, चौथा हुआ, मान लो पांचवें में कोई एरर आई तो ये तो ये क्या करेगा, यहां पर रोक देगा। लेकिन मतलब कुल मिला के क्या है, कंपाइलर जो है पूरे पूरे होल कोड को, संपूर्ण कोड को कंपाइलर एक साथ एग्जीक्यूट करता है। Compiler executes the whole code in one go, एक साथ एग्जीक्यूट करता है। जबकि इंटरप्रेटर क्या करता है, इंटरप्रेटर में क्या है, पहला कोड एग्जीक्यूट किया, यदि कोई दिक्कत नहीं तो आगे बढ़े, दूसरा कोड एग्जीक्यूट किया तो कोई दिक्कत, तीसरा कोड यदि मान लीजिए किसी प्रकार की एरर है तो इंटरप्रेटर तीसरे ही कोड में पूरे प्रोग्राम को प्रोसेस करने से रोक देगा। तो यहां पर जो कंपाइलर है ये पूरे कंप्यूटर के पूरे जो कोड है उसको एक साथ एग्जीक्यूट करता है, जबकि इंटरप्रेटर जो है, इंटरप्रेटर ये लाइन बाय लाइन, तो बस आपको यही बात याद रखनी इंटरप्रेटर के लिए, लाइन बाय लाइन, लेकिन इंटरप्रेटर भी वही काम कर रहा है, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, कंपाइलर भी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, लेकिन कंपाइलर पूरे कोड को एक साथ एग्जीक्यूट करता है, है ना। Is it clear? हाँ हाँ, सिंटैक्स एरर चेक करता है, बिल्कुल करता है, लेकिन सिंटैक्स एरर होगी तो उसको वो, हाँ बिल्कुल उसको दिखा देगा कि यहाँ यहाँ पर एरर आई। मैराथन नहीं है बेटा, मैं आज ना आ, शायद ज़्यादा लंबी क्लास ले नहीं पाऊंगा, मुझे लगता है अगली वाली तो मैं बिल्कुल नहीं ले पाऊंगा, देखता हूँ मैं एक बार, आ, शायद नहीं लूंगा, कोई और क्लास चल जाएगी तो एक बार पूछते हैं। तो यहाँ तक सारी बात क्लियर है, असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, असेंबल, असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, ठीक है, यहाँ तक सारी बात क्लियर, यस और नो। एक और चीज, डिवाइस ड्राइवर, ये मैंने आपको बता ही दिया, अलग अलग डिवाइसेस के अलग अलग ड्राइवर होते हैं। फिर बात आ रही है, हम्म, फिर बात आ रही है लिंकर। लिंकर और ये जो लोडर है ना, ये किसका फीचर है पता है आपको? भाई यहां पर यदि माइक्रो प्रोसेसर है और यदि यहां पर रैम है, तो जो हमारा हार्ड डिस्क ड्राइव होता है जिसपे सारा डेटा रखा होता है, तो हार्ड डिस्क ड्राइव से डेटा किसमें लोड होता है? रैम में। और रैम से डेटा किसमें आता है? माइक्रो प्रोसेसर में, जो जहां पे प्रोसेसिंग होती है। तो यहां पर क्या करता है एक लिंकर और लोडर क्या करता है? लोडर का फंक्शन होता है कि हार्ड डिस्क ड्राइव से जो डेटा को उठाकर लाना और लोड करना रैम में। Loader is a software which load the data which is which exist in the hard disk drive, उसको उठाकर रैम में लाता है। और लिंकर क्या करता है, देखो कभी भी हार्ड डिस्क ड्राइव पे डेटा एक साथ नहीं होगा, अलग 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 लोकेशन पे होगा, अलग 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 लोकेशन पे होगा, ऐसे अलग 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 लोकेशन पे होगा। तो यहां पर ये जो है, ये जो है ये पहली फ़ाइल ये हो गई, दूसरी फ़ाइल का लिंक ये हो गया, तीसरी फ़ाइल का ये रहा, चौथी फ़ाइल का ये रहा। तो ये क्या कराएगा, लिंकर के तौर पे काम कर रहा है, ये पूरा लिंकर के तौर पे काम कर रहा है। Is it clear? तो लिंकर एंड लोडर ये दोनों आपको जरूर पता होने चाहिए, लिंकर और लोडर, है ना। लिंकर और लोडर वो सॉफ्टवेयर हैं जो हार्ड डिस्क से लोड करके रैम पर लाता है, और यदि एक फाइल अलग-अलग जगह पर है तो उसके आगे से आगे लिंक को होल्ड करके रखना, ताकि पूरी फाइल को एक साथ लोड करके रैम में लाया जा सके और रैम अल्टीमेटली माइक्रो प्रोसेसर को दे, माइक्रो प्रोसेसर प्रोसेस करके आउटपुट जनरेट कर सके, माइक्रो प्रोसेसर आउटपुट अल्टीमेटली जनरेट कर सके। So this is what linker and loader. और ये जो डायग्राम, जो आर्किटेक्चर दिख रहा है ना कि भाई यहाँ पर हार्ड डिस्क ड्राइव होगी, यहाँ पर रैम होगी, यहाँ पर माइक्रो प्रोसेसर होगा, ये पूरा हार्डवेयर जो पूरा डिजाइनिंग है ये जॉन वॉन न्यूमैन ने दिया था, जो मैंने पहली लेक्चर में क्लास में बताया था, J O H N, John von Neumann, Neumann, John von Neumann. तो ये है John von Neumann. Is it clear? Linker, loader, compiler, interpreter, language translator, है ना, ये सभी क्या है? These are the system software. ये सभी क्या है? System software. साधना कुमारी बेटा प्रणाम, नमस्कार। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम में पूरे के पूरे लैंग्वेज ट्रांसलेटर आपको सब कुछ करवा दिया है। अब बात आ रही है ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे लाइनक्स, विंडोज, एक्सपी वगैरह है ना, ये कंप्यूटर हार्डवेयर वगैरह हैं। और डिवाइस ड्राइवर जो कंप्यूटर में ये प्रिंटर, डिस्प्ले वगैरह को कनेक्ट करने के लिए। लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होते हैं, जो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं। तीन है, असेंबलर, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, ये सब पढ़ा दिया मैंने आपको, है ना। और हाँ, utility software is very important. ये देखो, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जो है ना, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से अलग होते हैं, जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ फ्री में आते हैं। जैसे डिस्क क्लीन अप, डिस्क कई बार क्या होती है, भर जाती है तो उसको क्लीन करना। जैसे हार्ड डिस्क ड्राइव में पता है डेटा ऐसे स्टोर हुआ, फिर ये बीच में गैप हो जाता है, तो इस गैप को फिल करने के लिए इसको उठा के यहाँ पर ला दिया जाएगा, पीछे वाले को यहाँ पर ला दिया जाएगा, तो पीछे वाला पूरा खाली हो गया। तो इससे क्या होता है ना, स्पीड बढ़ जाती है हार्ड डिस्क ड्राइव की। जहां पर खाली जगह है डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन किया जा सकता है, बैकअप सॉफ्टवेयर, तो ये सभी और है ना, ये सभी क्या यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर को जो मैंने समझाया है एक बार भाषा में देख लीजिए, जो पूरा समझाया वो देख लीजिए। असेंबलर जो है वो असेंबली भाषा को मशीन भाषा में कन्वर्ट करता है। Compiler, it converts the program into high level language into low level language. High level language को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है with the line numbers. C, C plus plus uses compiler. तो ये याद रखना, C, C plus plus compiler use करता है, जो पूरे के पूरे क्या बोला है, क्या बोला है, ये लो लेवल लैंग्वेज में and reports all the error of the program along with the line number. ये क्या करता है, पूरा का पूरा मान लीजिए ये एक कोड है, पूरा प्रोग्राम है, उसमें ये पूरे को एक साथ एग्जीक्यूट करता है, एग्जीक्यूट कर देता है। अब एग्जीक्यूट तो कर दिया, अब इसके बाद में क्या होगा, एग्जीक्यूट तो कर दिया, लेकिन मान लीजिए यहां पर एक सिंटैक्स एरर थी, आठवीं लाइन में सिंटैक्स एरर थी, तो उसको बता देगा यहां यहां एरर थी। लेकिन इंटरप्रेटर क्या करता है, इंटरप्रेटर पहली लाइन को देखता है, दूसरी लाइन को देखता है, तीसरी में एरर आ गई, यहीं पे बंद कर देगा, अब मैं आगे काम नहीं करूंगा, पहले एरर को डिबग करो, पहले एरर को हटाओ। तो ये भी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, ये भी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में। It translate line by line, ये लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करता है और रिपोर्ट एरर जो है कंप्लीट जब तक नहीं होगा ना प्रोसेस कि भाई यहाँ एरर है, पहले सुधारी फिर आगे देखा। It gives better error diagnostics than compiler. Compiler की तुलना में हर पॉइंट पर ये मिलता चला जाता है। पाइथन बेसिक, अच्छा बेसिक की फुल फॉर्म कोई बताएगा मुझे? बेसिक भी क्या है? बेसिक इज ऑल्सो, बेसिक जो है वो भी क्या है, एक हाई लेवल लैंग्वेज है। Beginners, beginners all purpose symbolic instruction code, symbolic instruction code, beginners all purpose symbolic instruction code, ये है basic, beginners all purpose symbolic instruction code. Sir आज रहने दो, you are really sounding very tired. <laughs> बेटा मैं शायद ना आपको फेशियल एक्सप्रेशन से नहीं लग रहा हूँ, लेकिन आज ना मेरा ये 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 पूरा दर्द कर रहा है, ये जो शायद आपको दिख नहीं रहा होगा वो मैं फील कर पा रहा हूँ उसको। I am really exhausted, but हाँ, वायरस डिटेक्शन बैकअप। कैसे आप लोग सभी, क्या वीडियो को शेयर किया आपने? Had you share the video और नॉट? आप में से कितने लोगों ने वीडियो को शेयर किया? मैंने सारे फैक्ट्स, कंपाइलेशन वगैरह सब कुछ बता दिया है। आप एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा प्लीज, लाइक और शेयर कर दीजिएगा, है ना। Beginners all purpose symbolic instruction code. हाँ, आज क्या हुआ ना, जितना पढ़ाता था ना उसके अलावा तीन घंटे की क्लास और एक्स्ट्रा आ गई थी आज, नॉर्मल डे से तीन घंटे और एक्स्ट्रा पढ़ाया। हाँ, तो एक बार दम लगा के शेयर कर दीजिए वीडियो को। लेकिन मैं लास्ट में जाते जाते यार मैं एक इंपॉर्टेंट बात बोलूंगा आपसे, जो मैंने शुरुआत में भी कही आपसे कि एक बार यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी कीजिए और दम लगा के कीजिए, पूरे मन लगा के कीजिए, और डेडिकेटेड कोर्सेज बैचेस हैं, आप लोग उनकी मदद से really we all are putting really sincere effort, है ना। हम लोग बहुत, हाँ जी हाँ, तो हम लोग वाकई में बहुत सिंसियर एफर्ट डाल रहे हैं चीजों को लेकर। सारे faculties are they are all doing well and they all are subject expert. तो आज का दिन जो है वो बहुत खास है। यदि आप लोग प्लान कर रहे थे इतने दिन से, तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज का जो कंप्लीट महापैक है वो 9200 में prelims, mains, interview, mock interview और आईएएस सेलेक्टेड आईएएस अधिकारी महापैक है, दो साल की वैलिडिटी के साथ में, टू ईयर वैलिडिटी है ना। और ये आप लोग coupon code Y five eight three से आज आज में एनरोल कर लीजिए, क्योंकि शायद फिर है ना तेरह हजार तीन सौ का हो जाएगा और एक साल की वैलिडिटी हो जाएगी। इसके अलावा one more thing, you can enroll in state civil services के जो एग्जामिनेशन है, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार, है ना। ये महापैक नॉर्मली चौवालीस सौ रुपए के तो जो होते हैं वो अट्ठाईस सौ में है, दो साल की वैलिडिटी है, नोट्स, मटेरियल सब कुछ मिल जाएगा। टीओ, एटीओ, ट्रेजरी ऑफिसर और असिस्टेंट ट्रेजरी ऑफिसर की जो तैयारी कर रहे हैं वो अभी का भी एनरोल कर लीजिए, आज से बैच स्टार्ट हो गए। आईएएस का जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज का नया फ्रेश बैच आपका एक मई से ही स्टार्ट हुआ है, याद रखना आज ही से। महापैक में सारे लाइव फ्रेश बैचेस मिलते हैं और आने वाले समय में जो भी नए बैचेस आएंगे यूपीएससी के महापैक में मिल जाएंगे। स्टेट सिविल सर्विसेज के बैचेस भी आज एक मई से स्टार्ट हुए हैं, तो आपके जो पहले के सभी लेक्चर्स, वीडियो सब कुछ आपको एक जगह मिल जाता है। फाइनली epfo ये भी आपको कम प्राइस में छब्बीस सौ रुपए में आपको मिल जाएगा। epfo का कूपन कोड लगा देंगे Y five eight three. Mentorship guidance, मैं रेगुलरली मेंटोरशिप देता हूं संडे संडे को, तो आप लोग इस तरह से बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो एक बार जाते जाते प्लीज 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 वीडियो को शेयर कर देना। अब तक मेरा कंप्यूटर से रिलेटेड नौ लेक्चर आ चुके हैं, जिनमें से मैंने दो घंटे की एक मैराथन भी पढ़ाई है, तो पूरे सीक्वेंस में वीडियोस देख लीजिए आप लोग, सीक्वेंस में वीडियोस को आप लोग देख लीजिए, है ना। तो फाइनली यदि आप एक प्रॉपर तैयारी करना चाहते हैं एक पूरे कंप्लीट कंपाइलेशन के साथ, यहाँ पर ईएमआई भी मिल जाता है और दो साल की वैलिडिटी मिल रही है। ईएमआई में एक हजार पंद्रह सौ रुपए का बैच है, हजार या पंद्रह सौ के लमसम पड़ेगा। लेकिन यार ना, एक बार यूपीएससी सिविल सर्विसेज की आप तैयारी करते हैं तो रियल में आप लोगों को एथिक्स, इंटीग्रिटी से लेकर सारे सब्जेक्ट की एक महाभारत समझ में आती है, एक रियल थॉट समझ में आता है, एक रियल इंडिया दिखाई देता है। तो तैयारी करें तो एक बार यूपीएससी सिविल सर्विसेज की करें, स्टेट सिविल सर्विसेज अपने आप इसमें इनकॉर्पोरेट हो जाते हैं, है ना। तो एक साल की तैयारी कीजिए यदि आप ग्रेजुएशन में हैं, यदि आप पास आउट हो चुके हैं, प्रॉपर तैयारी कीजिए, कूपन कोड का यूज कर लीजिए और नए लाइव बैचेस में जुड़िए, है ना। ठीक है, चलिए, तो यहां तक यदि सारी बातें क्लियर है तो दम लगा के वीडियो को शेयर कर दीजिएगा एक बार। और जैसे ही आप लोग अड्डा 24/7 पर जाते हैं, यहाँ पर अड्डा 24/7 की ऐप से ही पेमेंट करना आप लोग। ऑल कोर्सेज में जाएंगे, जो मैंने आपको बात बताई है, ऑल कोर्सेज में जाएंगे, यूपीएससी में जाएंगे, यूपीएससी का महापैक है ये, ये नौ हज़ार, अ, जो, अ, नौ सौ निन्यानवे का है। इसमें पूरी ई बुक्स है, ये बुक्स है ना, बहुत सच में लिटरली मैंने बुक्स को देखा है, बहुत ही प्यारी बुक्स है। इनका पूरा कंपाइलेशन जो सारांश की किताबें हैं, हिंदी इंग्लिश में दोनों में किताबें हैं। और एक और चीज, बस ये टेस्ट सीरीज है, वीडियोस लेक्चर हैं, आप लोग जो है बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, Y five eight three coupon code लगा देंगे, Y five eight three, Y पाँच सौ तिरासी कूपन कोड लगाते ही आप लोगों को ये नौ हज़ार का जो दिख रहा है आठ हज़ार सात सौ मिल जाएगा वाई पाँच सौ तिरासी कूपन कोड लगाने से। वैसे ही आप लोग epfo का जो बैच लेंगे यदि, तो ये सारे क्रैश कोर्स वगैरह सब आपको लगभग दो हज़ार छह सौ में मिल जाएगा। वैसे ही आप लोग स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, टी यू की तैयारी कर रहे हैं, हरियाणा सिविल सर्विसेज के MAHA PACK में एनरोल कर सकते हैं, यूपीपीएससी, बिहार, मध्य प्रदेश जहां की भी तैयारी कर रहे हैं, आज ही से नया बैच शुरू हुआ है। तो उम्मीद करता हूं सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। आज का आज बैचेस में एनरोल करिए और कम प्राइसेस में आपको जो फैसिलिटी बाद में महंगे में मिलेगी वो आप ले सकते हैं। तो आज के सेशन को यहीं रोकता हूं। Sayali thank you so much, Prashant Singh ji धन्यवाद। सारांश का प्रिंटेड सीरीज मिलता तो बढ़िया होता, नहीं प्रिंटेड सीरीज नहीं मिलता है। प्रिंटेड इसलिए नहीं मिलता है कि प्रिंटेड में तो वो खुद ही लगभग कई तीन पाँच हज़ार का हो जाएगा, है ना, और कॉस्ट ही पेजेस की इतनी पड़ जाएगी, तो फिर तो मतलब ही नहीं है। उसके बाद भी हम लोग इतना अफोर्डेबल आपको एक एक चीज़ को कवर अप कर रहे हैं। So thank you so much यार, good night, God bless you all. इसी तरह से पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। इसकी बाद वाली क्लास में नहीं लूंगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। Thank you everyone, bye bye, take care, good night.